दोस्तों, आज हम इस वीडियो में vikas lifecare और vikas ecotech को साथ में डिस्कस करेंगे। ये दोनों कंपनियां कुछ अलग लग रही है, यानी अगर आप देखें तो पेनी स्टॉक तो बहुत सारे हैं, लेकिन इन दो पेनी स्टॉक में कुछ खास बात है। यहाँ पे इनका बिजनेस मॉडल बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और यहाँ पे जैसे हम देख रहे हैं कि पिछले कई सालों से कंपनी का कारोबार तेज़ी से बढ़ रहा है और यहाँ पे कंपनी अपने डेट को भी कम कर रही है। साथ में अगर आप देखें तो लगातार नए बिजनेस में एंट्री भी हो रही है। तो ये पेनी स्टॉक दूसरों से हटके लग रहे हैं, इसलिए इनको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर vikas ecotech limited की बात करें तो स्टॉक 3.05 पर है, जहां पे हमने फ्राइडे के दिन कोई भी अपडाउन देखने को नहीं मिली। वैसे तो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर लग रहा है इस लेवल पे। पिछले एक साल के हिसाब से तो इसने अभी भी अच्छा रिटर्न दिया है, करीब 63.98% का पॉजिटिव रिटर्न दिया, क्योंकि 1.86 की प्राइस थी 4 अक्टूबर 2021 को। उस हिसाब से देखें तो स्टॉक ने कमाल किया, लोगों को अच्छा रिटर्न अभी भी दिया है, लेकिन ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा ये गिरा है, नीचे भी आया है। इसका मतलब ये देख सकते हैं आप कि सिक्स मंथ के हिसाब से 42% डाउन है ये, क्योंकि 5.30 के आसपास था 4 अप्रैल को। अब जिसने कम से कम वन मंथ पहले इन्वेस्टमेंट किया वो उसको भी फिलहाल इसमें लॉस हो रहा है करीब 16% का, 3.65 के आसपास स्टॉक था। अब vikas ecotech limited की बात करें तो ये कंपनी का अलग-अलग बिजनेस है, डाइवर्सिफाई बिजनेस करती है, स्पेशली इसका केमिकल बिजनेस है। इसके अलावा कंपनी रियल एस्टेट का बिजनेस भी करती है और इसका आप देखें तो ये कंपनी एक ऑर्गेनेशन स्टेबलाइजर्स बनाती है जिसमें इसका मोनोपोली बिजनेस है, यानी इसके जैसे और कोई कंपनी नहीं है जो हिंदुस्तान में ऑर्गेनेशन स्टेबलाइजर बनाती है। तो आप देख सकते हो कि इसके पास कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जिनकी मार्केट में ज़बरदस्त वैल्यू है और ये अपनी प्राइस से उनको बेच भी सकते हैं क्योंकि इनके पास उनकी मोनोपोली है। तो बहुत सारे सेक्टर में इनके प्रोडक्ट की डिमांड है, जैसे आप देख सकते हो ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज, इसके अलावा footwear industries, textile industries, pharmaceutical industries, packaging industries, इन सारी इंडस्ट्रीज़ को ये प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं और इसीलिए ये कंपनी का कारोबार काफ़ी अच्छा है। बड़े-बड़े ब्रांड्स के साथ में इनका कोलैबोरेशन है। आप देख सकते हो फुटवेयर में जितने भी बड़े पॉपुलर ब्रांड है उनके साथ में इनको ये प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हो चाहे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हो, कंपनी का कारोबार काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और लगातार इनके बिजनेस में हमें कुछ ग्रोथ की संभावना दिख भी रही है। यहाँ पे अगर हम इसके फंडामेंटल देखें तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। मार्केट कैप फिलहाल 294 करोड़ रुपीज़ का, क्योंकि एक छोटी सी कंपनी है। करंट प्राइस 3.10 की है। इसका 52 वीक का लो देखें तो 1.68 का है और इसका 52 वीक हाई फिलहाल 6.90 का है। ऊपर के लेवल से लगभग आपको आधी कीमत में इस समय मिल रहा है। स्टॉक का पी 43.4 है और इसकी बुक वैल्यू देखें तो 2.42 है। अब यहाँ पे इसकी आर ओ सी देखें तो 7.06% है और इसका R O E 0.77% है, फेस वैल्यू 1 है। तो फंडामेंटल इस लेवल के हिसाब से काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। सबसे अच्छी बात है कंपनी लगातार अपने डेट को कम कर रही है और काफ़ी अच्छे क्वार्टर रिजल्ट हमारे सामने ला रही है। अब यहाँ पे कंपनी ने तो सैंतीसवीं अपनी एनुअल जनरल मीटिंग में उन्होंने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट को शेयर होल्डर के सामने पेश किया और उसको पास करवाया। इसके अलावा अगर देखें तो जिनके डायरेक्टर है विवेक गर्ग, उन्होंने फिर से अपनी पोस्ट पे रीअपॉइंट किया अपने आप को। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो दिनेश भारद्वाज जो होल टाइम डायरेक्टर होंगे कंपनी के, उनकी प्रस्ताव को भी पास किया गया है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंपनी ने अपनी क्वार्टर टू की तैयारी कर ली है। कंपनी की तरफ से कहा गया है कि हमने इनसाइड ट्रेडिंग को रोक दिया है, क्योंकि सेबी की तरफ से लॉ है कि एक बार रिजल्ट कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में कोई भी कंपनी से संबंधित, चाहे वो बोर्ड मेंबर हो या फिर प्रमोटर ग्रुप से हो या एम्प्लॉय हो, कोई भी अब ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे। सबके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज कर दी गई है और जब एक बार रिजल्ट हमारे सामने आएगा उसके बाद में ही ये ट्रेडिंग विंडो खुलेगी, उसके फोर्टी आवर्स के बाद में ही वो नॉर्मल ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो ट्रेडिंग विंडो क्लोज हो चुकी है। इसके बीच में अगर हम देखें तो कंपनी का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है। अगर हम इनके रिवेन्यू को देखें तो आंकड़े काफ़ी उत्साहवर्धक है। जून 2021 में इनका जो टोटल अगर आप रिवेन्यू देखें तो 18.10 करोड़ रुपीज़ का था। अब ये रिवेन्यू आप देख सकते हो बढ़ते हुए, लगातार बढ़ते हुए इस जून क्वार्टर में 88.69 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो ये बहुत ही बड़ा उछाल है। यानी कहाँ पे तो जून 2021 में 18 करोड़ का इनका रेवेन्यू था, वो इस बार 88 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो ये बहुत बड़ा उछाल है और ये इशारा कर रहा है कि कंपनी के कारोबार में बहुत तेज़ी से वृद्धि हो रही है। अब इनके प्रॉफिट लॉस को देखें, जून 2021 में इनको 3.93 करोड़ रुपीज़ का लॉस हुआ था, यानी कंपनी लॉस में थी। लेकिन इस जून में देखें तो आप देख सकते हो कंपनी को 1.46 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है। तो कहाँ पे तो पहले 4 करोड़ के आसपास कंपनी लॉस में थी, इस बार लगभग 1.5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो कंपनी के प्रॉफिट में भी अच्छा खासा उछाल है और रिवेन्यू में तो बहुत बड़ा जंप है। कुल मिला के कंपनी का कारोबार काफ़ी शानदार लग रहा है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी चिंताजनक बात है वो है कि प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे बहुत ही कम है। दिसंबर तक यहाँ पे 15.60% की प्रमोटर की होल्डिंग थी, उन्होंने अपनी होल्डिंग को लगभग और कम कर दिया, यानी 9.29% की होल्डिंग ही प्रमोटर की है। भले ही उन्होंने ये पैसे अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए लिए हो, लेकिन फिलहाल प्रमोटर की स्थिति देख के कंपनी में भरोसा थोड़ा सा हमारा डगमगा जाता है। लेकिन यहाँ पे एफआई की बात करें तो 3.32% की होल्डिंग थी और दिसंबर में उन्होंने एफआई ने अपनी होल्डिंग को कम कर लिया था, 0.08% कर लिया था। मार्च में फिर से होल्डिंग बढ़ी 1.11%, लेकिन फिलहाल 1.08% की होल्डिंग है। तो एफआई ने यहाँ पे निवेश को बनाए रखा है, जो हमें थोड़ा सा इसमें निवेश करने के लिए प्रेरित कर सकता है। इसके अलावा जनरल पब्लिक की बात करें, उनके पास 89.63% की होल्डिंग है और ये थोड़ा सा इसका माइनस पॉइंट है। इसके अलावा कंपनी की परफॉर्मेंस देखें तो काफ़ी उत्साहवर्धक लग रही है। सेल के आंकड़े देखें तो 10 ईयर के हिसाब से 9% पॉजिटिव है और 5 ईयर के हिसाब से 8% डाउन है, 3 ईयर के हिसाब से 1% पॉजिटिव है, लेकिन इस टीटीएम 153% पॉजिटिव है। तो सेल में ज़बरदस्त उछाल है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 10 ईयर के हिसाब से 8% निगेटिव है, 5 ईयर के हिसाब से 47% निगेटिव है, 3 ईयर के हिसाब से 55% निगेटिव है, लेकिन इस टीटीएम 152% पॉजिटिव है। तो आप ये देख सकते हो कि सेल्स और प्रॉफिट दोनों ही के आंकड़े में अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें स्टॉक की तो 10 ईयर के हिसाब से 6% पॉजिटिव है, 5 ईयर के हिसाब से 23% डाउन है, 3 ईयर के हिसाब से 9% पॉजिटिव और इस 1 ईयर के हिसाब से 70% पॉजिटिव। कुल मिला के स्टॉक की परफॉर्मेंस भी ठीक है।
आर को देखें तो टेन ईयर के हिसाब से नाइन परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से थ्री परसेंट और थ्री ईयर के हिसाब से माइनस फोर परसेंट था, लेकिन इस last year one percent positive हो चुका है। तो कुल मिला के आर में भी इंप्रूवमेंट दिखाई दे रहा है। ओवरऑल काफ़ी अच्छा स्टॉक है और आने वाले समय ये एक बड़ा मल्टी बैगर हो सकता है। हो सकता है आने वाले पाँच साल में ये फाइव हंड्रेड को भी टच कर जाए, तो निवेश किया जा सकता है। चलते हैं vikas life care limited की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी काफ़ी मजबूत है, फोर पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस है, जहाँ पे हमने लगभग फाइव परसेंट की तेज़ी देखी। वन ईयर के हिसाब से जिसने भी निवेश किया उसको फिलहाल थर्टी सेवन परसेंट का अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिला है, लेकिन जिसने सिक्स मंथ पहले निवेश किया होगा उसको फिलहाल फोर्टीन परसेंट का लॉस हो रहा है और जिसने वन मंथ पहले निवेश किया उसको भी ट्वेल्व परसेंट का लॉस हो रहा है। ऊपर के लेवल से स्टॉक नीचे आया। तो यहाँ पर कंपनी का जो मुख्य बिजनेस है वो है इसका भी रियल इस्टेट का बिजनेस है, साथ में कमी का कंपनी एग्री कमोडिटीज़ का बिजनेस कर रही है। इसके अलावा कंपनी का एफएमसीजी सेक्टर में भी बिजनेस है और सबसे बड़ी बात है कंपनी फिनिश कैशोनट का बिजनेस कर रही है। इसके अलावा कंपनी केमिकल सेक्टर में भी इन्वॉल्व है। कुल मिला के ये भी एक बड़े पोर्टफोलियो के साथ में आगे बढ़ रही है। अगर हम इसके मार्केट कैप को देखें तो सिक्स हंड्रेड फोर करोड़ रुपीज़ का है, करंट प्राइस फोर पॉइंट फाइव फाइव है। इसका फिफ्टी रुपये का लो थ्री पॉइंट वन जीरो का है और फिफ्टी रुपये का हाई एट पॉइंट वन फाइव का है। स्टॉक का पी ट्वेंटी पॉइंट टू का है और इसकी बुक वैल्यू देखें तो वन पॉइंट एट टू है और यहाँ पे इसका R O C twenty five point four percent है, आर ओ इसका ट्वेंटी वन परसेंट है और फेस वैल्यू वन है। तो देख सकते हो कि फंडामेंटल इसके भी काफ़ी अच्छे हैं। सबसे अच्छी बात है कंपनी लगातार अपने डेट को कम करी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुकी है, लगातार अच्छे क्वार्टर रिजल्ट दे रही है। पिछले पाँच साल से इसका सी ए जी आर देखें तो two hundred thirty two percent पर मेंटेन है और कंपनी के डेटर डेज में लगातार इंप्रूवमेंट हो रहा है, जहाँ पे two hundred twenty seven days थे वो अब sixty two point three days पर आ चुका है। कुल मिला के ये जो प्रदर्शन है ये काफ़ी शानदार है। यहाँ पे कंपनी ने कहा है कि उन्होंने अपनी ट्रेडिंग विंडो को बंद कर दिया इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए, क्योंकि क्वार्टर टू की तैयारी हो चुकी है, जल्द ही क्वार्टर टू हमारे सामने होगा। अब कंपनी के रिवेन्यू को अगर देखें तो जून 2021 में कंपनी का रिवेन्यू 24.10 करोड़ रुपीज़ का था, जो इस जून क्वार्टर में बढ़ के 92.20 करोड़ रुपये तक आ गया। तो बहुत ही बड़ा जंप देखने को मिल रहा है इनके रिवेन्यू में। इसका मतलब कंपनी ने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया पिछले एक साल में। प्रॉफिट को देखें तो जून 2021 में पॉइंट थ्री थ्री करोड़ रुपीज़ का मामूली सा प्रॉफिट था, इस जून क्वार्टर में वो बढ़ के two point five nine crore तक पहुंच गया। तो प्रॉफिट में भी ज़बरदस्त उछाल है, लेकिन इसको अगर मार्च क्वार्टर से कंपेयर करें तो आपको कम होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि मार्च में कंपनी को बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ था, करीब twenty three point zero five crore rupees का। कुल मिला के कंपनी ने अच्छा प्रदर्शन किया है। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो यहाँ पे प्रमोटर थोड़ी सी अपनी होल्डिंग कम कर चुके हैं, यानी thirteen point three one percent की होल्डिंग है, तो ये थोड़ी सी चिंताजनक बात तो है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे शानदार आंकड़ा है वो है एफ आई की तरफ से। एफ आई ने जहाँ पे इनकी होल्डिंग पॉइंट जीरो थ्री परसेंट की थी मार्च में, उसको बढ़ा के ट्वेल्व पॉइंट टू वन परसेंट कर लिया। बहुत ही ज़बरदस्त होल्डिंग बढ़ा दिया एफ आई ने। अब ये जो आंकड़े हैं यही हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए बिल्कुल प्रेरित कर रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट ने यहाँ पे पॉइंट जीरो टू परसेंट की होल्डिंग ले ली है इस बार, यानी सरकार ने भी इस कंपनी पर भरोसा किया है। जनरल पब्लिक के पास seventy four point four seven percent की होल्डिंग है और इसमें इस हिसाब से हम निवेश के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि कंपनी ने प्रदर्शन काफ़ी अच्छा किया, गवर्नमेंट ने भी होल्डिंग ली है और साथ में यहाँ पे एफ आई का बहुत ही ज़बरदस्त निवेश है। अब यहाँ पे इसके सेल्स और प्रॉफिट के आंकड़े देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से सेल 24% पॉजिटिव है, थ्री ईयर के हिसाब से 11 परसेंट पॉजिटिव है, T T M two hundred seventy five percent positive है। ज़बरदस्त जंप है सेल्स के आंकड़ों में। प्रॉफिट ग्रोथ को देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से two hundred thirty two percent positive है, थ्री ईयर के हिसाब से three hundred sixty four percent positive है, T T M three hundred nine percent positive है। तो कुल मिला के प्रॉफिट और सेल दोनों के आंकड़े में एक बहुत ही बड़ा उछाल देखने को मिल रहा है। अब इसके स्टॉक की परफॉर्मेंस देखें तो थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेल्व परसेंट पॉजिटिव है, वन ईयर के हिसाब से फोर्टी परसेंट पॉजिटिव है। कुल मिला के स्टॉक की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। आर ओ ई को देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से सेवन परसेंट पॉजिटिव है, थ्री ईयर के हिसाब से थर्टीन परसेंट पॉजिटिव है और लास्ट ईयर देखें तो ट्वेंटी वन परसेंट पॉजिटिव है। तो आर ओ ई में भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है। आंकड़े बहुत ही ज़्यादा उत्साहवर्धक है और इसमें निवेश किया जा सकता है। तो नजरिया अगर लॉन्ग टर्म का है तो बिल्कुल निवेश करें। vikas lifecare और vikas ecotech ये दोनों के टारगेट फाइव हंड्रेड के आने वाले समय देखने को आपको मिल सकते हैं। वाकई में ये स्टॉक दूसरों से हटके लग रहे हैं और कुछ इसमें कमाल हो सकता है, लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा कम है और यही यहाँ पे सबसे बड़ी चिंताजनक बात है। तो इतना ही निवेश करें कि डूब जाए तो आपको गम ना हो। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले लीजिए या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.